हाई फ्रेंज आज हम बात करेंगे इंजिनियरिंग ड्राइंग की इंजिनियरिंग ड्राइंग इंजिनियर्स की लेंग्वेज होती है यह आपको आने चाहिए हर इंजिनियर के लिए यह जरूरी होता है कि उसको इंजिनियरिंग ड्राइंग के भी से में पूर्ण जनकारी ह को तबी वो Mechanical Engineering drawing को बन सकता है Engineering drawing तोर पे स्टार्टिंग होती है एसकेлар से किसी भी बड़ी अथ्वाच हुटी दो योग को कैसे अपने drawing पर प्रदर्सीद करें गे कैसे उसको बनाया जाए यहां से इसका शुरुवात होती है तो हम chapter का नाम है scale अर्था मापनी हिंदी में कहें तो scale भी भीन टाइप की होती है plane scale, diagonal scale, isometric scale, vernier scale, chord scale और comparative scale तो बात करते हैं किसी भी scale की सुरुवात कहां से की जाती है किसी भी scale की सुरुवात जो होती है उसकी basic है कि सबसे पहले हमें जो scale दी होती है और types पहचारना जरूरी होता है किसी भी scale का suppose that की कोई question लिखा हुआ है कि एक पूर्ड आकार की सधारन मापनी की रचना कीजिए उस पर 7.4 11.8 cm दूरी अंकित कीजिए अर्थात उस पर present कीजिए सबसे पहले कोई भी engineering drawing होती है उसके लिए कुछ चीजिए निकालने पड़ती है पहला चीजिए होता RF RF अर्थात निम्नता बिन इसको इंग्लिस में कहते है representative friction इसका मतलब होता है जो drawing पर हमने प्रदासित किया दूरी मतलब अपने drawing पर जो dimension प्रदासित किया है आपने drawing एक फर्मूला लिख रहना सबसे पहले वस्तु की drawing पर drawing पर map बटे वस्तु की वास्तविक map यह होती है जो हमारे drawing sheet पर बनाई जाती है वस्तु की drawing पर map और वस्तु की वास्तविक map जैसे कि सपोजड़की एक सौ मीटर लंबी रेल गाड़ी है तो यह उसकी वास्तविक map हो गई और हमने उसको दस मीली मीटर में प्रदसित कर दिया या तस संटी मीटर में तो वह होती है हमारी drawing की map आप बात करते हैं कि इसको कोई question अगर हमारे सामने आए तो इसको कैसे बनेगा आपके सामने एक question मैं रखता हूं देखिए हमारे पास एक question है कि चालिस एक बटे चालिस निमनतम भिन की एक सदारन मापनी बनाई है जिस पर मीटर तथा देशी मीटर प्रतसित किये जा सके इसके द्वारा साथ मीटर की दूरी भी मापी जा सके तथा इस पर 4.7 मीटर की दूरी अंकित किजिए अर्थात इ यह जो वैलू दिये वहान अपन चालिस निमनतम भिन अर्थात आरेफ की वैलू डियो इसकी यह हमें निकालने की जरूत निया क्योंकि हमें वास्तिविक लंबाई और ड्राइंग पर लंबाई दी ही नहीं है इसलिए यह डिरेक्टली यह दिया हुआ है तो हमें यह अवले इसमें डिस्टेंस जोननी पड़ेए कि इसमें सबसे बड़ी जो दूरी प्रदसित करने के लिए बोला गया वह क्या है तो आप देखते हैं क्वेस्चन में एक 4.7500 तता 7500 डो डिस्टेंस दी हुई है 4.7 Crisp instagram चोटी और डिस्टेंस है चोटी पर दिस्टेंस के सबस maximum distance लिए यह वो तो maximum distance है हमारे पास 7 आरफ कितना है वन अपॉन फोर्टी इंटो 7 यह किसमे मीटर में हमें किसमें decimeter यह centimeter में प्रदिस्ट करने गी तो हम इसको centimeter change कर लेते हैं यह 7 meter 7 meter यहानि 100 से multiply कर आलते हैं तो यह centimeter मापनी जो हम बनाएंगे उसकी जो इसको करने के पस्चापच आब इसको salt कर लेंगे तो यह 7.5 centimeters यह हमारी इसकेल ठीकिल नो बनाते हैं इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम 70.5 mm का एक लाइन कीचेंगे सीधी लाइन कीचेंगे होती है ये लीजिए scale ये ड्राफ्टर इसे 70.5 ये 70.5 का एक scale खीच दिजी ये खीच दिया अब इस से आप 2 mm उपर 20 mm उपर एक लाइन कीच दिजी एक मतलब रेक्टेंगल बना दिजी 20 into 75 का ये हम बताएंगा भी क्यों बना रहे है इसको आप ऐसे मिला दिजीए ये रेक्टेंगल बन गया ये जो distance है यहाँ से यहाँ तक 70.5 है इसके द्वारा हम इस मापनी की जितनी मापनी है उसको प्रदस्त करेंगे maximum distance है 7 मतलब अर्थात की 7 meter आप इसको हम साथ भागों डिवाइड करेंगे इस 7.5 को साथ भागों डिवाइड कर लीजे साथ भागों डिवाइड करने इस लाइन को जो 70.5 कर खिचाता है उसको साथ बराबर भागों में डिवाइड किया इस प्रकार ये टोटल लिष्टेंस जो यहां से यहां तक है वो 7 मेटर पढ़ने के लिए परियाबत है। अब इसका पहला खाना है, यहां से हम 0 लिखते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, यहां से यहां तक 6 मेट पढ़ने के लिए परियाबत है। यह जो पहला वाला है यह टेसिम इसको हम दस भागम बाद लेते हैं दस बराबर भागम में यह जो हमने पहले खाने को दस बराबर भागम बाटा है यह एक प्रती एक खाना एक डेसिमीटर प्रदश्चित करेगा इस प्रत थेसुमीटर बराबर एक मीतर होता है और यह कट्रत यहां से नहीं थी इसको वाकर देजिए कि कि ये हमारे जो है इसको लमबाई बन गई यह मारी जो है ये मापानी बन गई आप इसमें दूरी प्रदसित कैसे करेंगे इसको बनाने के लिए हमें एक 30 डिग्री 90 डिग्री से कम एंगल पर एक एंगल किछना होता है यह किछ दीजिए इस दूरी को ऐसे बढ़ाईए इसको नीचे तक ला दीजिए इसको भी नीचे तक ला दीजिए इस लाइन को भी नीचे बढ़ाईए इसको भी इसको भी और इसको भी ऐसे इसको पै सब्सक्राइफ कि इससे मिला दिए और जीनों वाले अब देखेए यह यह जो था एक दो दीन चर पांच यह साथ आठ नो दस यह तस को प्रदस्ट करेगा अर्थात यह अब हमारे पास question यह था कि यह हमारे skill वर इसको सब दस भागों बाट लिए इसको पूरे लेंध को साथ भागों बाट लिए अब बात करते हैं सबसे पहले कि सब्सक्राइब करने अर्थात यहां से यहां तक एक मीटर और यहां पर अंतिम अर्थात यह जो लास्ट वाल पॉइंट उसको उपर बढ़ा दीजिए थोड़ा सा यह सेवें मीटर अब आप यहां से यहां तक ना पहेंगे तो टोटल डिस्टेंस साथ मीटर होगी इसको क्या से मिला देजिए अरो बना देजिए बस यह आपका अधिक्ता मेक्समीन डिस्टन साथ मीटर हो गया अदूसरी तब पॉर पॉइंट सेवें मीटर आप देखिए फूर वान टू त्री फूर फूर मीटर यह है और पॉइंट सेवें अब पॉइंट सेवें इसमें दो ती चार पांच साथ यह साथ मीटर रहा है साथ मीटर वाली लाइन को थोड़ी से ऊपर बढ़ा दिजिए और इसको आपस में मिला दिजिए है तो यह जो डिस्टेंस होगी चुक्कि इसका प्रतिय खाने 10 decimetr को प्रत्सित करता है तो इसलिए ये पॉइंट 4.7 मीटर को प्रत्सित करेगा क्योंकि ये 4 मीटर और 7 decimetr और ये जो था ये 10 decimetr 10 खाने 10 decimetr को प्रत्सित करेंगे तो ये हो गया ये एक मीटर हो जाएगा और यह 6 मीटर तो तो पोटल हो जाएगा 7 मेटर इस परकार हमारी यह मापनी तैयार होती है यह सिंपल स्केल था थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो जगर हमें वीडियो पसंद आए तो लाइक सस्क्राइब ज़रूर ज़रूर करें और ज़दा ज़दा लोग के पास सियर करें